मैं हुआ मकेश चोदरी और स्वागत है आपका एक और नए वीडियो के अंदर देखिए आज का जो बीडियो होने वाला थांदार से अपाटमेंट आपार्टमेंट जो कि काफी स्पेस्यस अपार्टमेंट होने वाला तो तो इसका आज आपको एक वीडियो दिखाने वाला हूँ, दिखेंगे सबसे पहले बात कर लेते हैं, लोकेशन की और साइजेज की, लोकेशन जो होने वाली है, वो मातर मांसरो मेट्रिशन से मातर 1.2-1.3 किलोमेटर की दूरी के होने वाली है, मांसरो एक्सचेंशन की लोके जो मिल जाएगे आपको, नीचे की तरव आपको complete parking जो की separate parking आपको मिलने वाली है, इसके लाओ से सिटीर केमरा, गार्ड ये सब चीजे नीचे की तरव आपको facility मिल जाती है, रूप टोप पे देखते तो रूप टोप गार्डन आपको मिल जाएगा, ओपन जिमने जीम अपार्टमेंट आपको मिल जाएगे, टू बेडरूम भी अवलेबल है और थ्री भी अवलेबल है, प्राइसे काफी खुपसूरत इस लोकेशन के साफ से होने वाली है, साइज और प्राइस की बात करेंगे, लेकिन पहले मैं इसका complete आपको त्यूर को आता हूँ कैसे क्या इस तरीके से आपको यहां पर मिलने वाला है, अब देखते हैं, जैसे हम लोग इस थ्री बेडरूम पार्टमेंट में इंटर करेंगे, यहां पर आपको काफी पूपसर सा रेक बना की दिया गया है, जोके नीचे सूरेक के साफ से यूज कर सकते हैं, और साथ में चोटे च साइज के आपको मिलने वाली, यह देखिया, शांदार सा 729 सिक्टर आपको मिल जाता है, यहां पर ड्रोइंग गिरिया, वुडन के पैनल के साथ सांदर सी डिजाइन चारो तरफ की गई है, और प्यारा से वोल पेपर, और आपको मिल जाती एक सांदर सी फॉल्सलिंग के डिजाइन यहां पर, अब देखेंगे इस तरफ तो आपको यहां पर टीवी पिलन का स्पेस दिया गया है, जो कि आप आराम से बड़े से बड़ा टीवी आप इसली आप इंस्ट्रोल कर पाएंगे, और साथ में टीवी पिलन के जस्ट बगल में ही आपको यहां पर एक छो आप इसली आप डाइनिंग स्पीस यूज कर पहेंगे इसको और किचन देखें बड़ा सा बिक सा आपको यहां पर मिलने माला है, इसका फायदा है कि जब भी खाना वाना बनाएं और इस तरह भी देखते हैं, यहां पर एक से प्रोविजन दिया गया है, इसमें चोटे साथ में दोनों तरफ विंड़ो आपको दी गई है, इससे ही कि सनलाइट वैसे आप देख पारेंगे प्रोपर सनलाइट और प्रोपर वेंटलिशन का यह अपार्टमेंट आपको मिलने वाला है, यह दिखा जी एक देखे बालकनी, जो कि कॉमन एरिया कि बालकनी होने वाल साइजेज में पहले बताया था, आपको साइज 12-14 है, बड़ी-बड़ी साइजेज के आपको यहां पर यह बेडरूम मिलने वाले, 6x6 का बेडरूम है, इसके पीछे की तरफ देखेंगे यहां, तो यहां पर कॉश्चन वर्क है, साथ में पूरा पूरा साथ पैनल आपको यह आजाता है, देखिए, कवर्ट का स्पेस, जो कि उपर और नीचे दोनों तरफ कवर्ट का स्पेस दिया गया है, तो उपर का यह है कि आप एक्स्टा को सामान रखें, तो आप एजिली उसमें स्टोर कर पाएंगे, उससे साबसे काफी बेनिफिस यह आपके लिए होने आपको इस तरफ स्लाइडिंग एक विंडो भी आपको दिया गया है, इस तरफ दिखा दिजीए, ड्रेसिंग के लिए सांदर सा यहां स्पेस है, और यह आ जाता है एक वाश्रूम, जो कि अटेच वाश्रूम होने वाला है, यहां पर वोल मांट आप सीट देख पाएंगे और काफी प्यारी टाइल्स का वार्क है, फुली वेंटलेट वोस्टूम है, टाइल्स का जो कॉम्बिनेशन है वो भी प्यारी तरीके से यहां पर बनाया गया है, फोल स्लिंग के डिजैन एक बार दिखा दिजीए, अब बढ़ते हैं आगे की तरफ देखते हैं और क्या-क यहां पर इसे लेंप मिरर के सामने तो आप वीजीबिलिटी आपकी काफी अच्छी है हो जाती है, जगवार जैसे है आपको कमपनी की फिटिंग आपको मिल जाते है, एक बार जोम करके दिखा दिखा दीजी कामरा में जीए, और यह मिल जाता कॉमन वाश्रूम, कॉमन वा और साथ में यह भी मास्टर बेड्रूम के तरह डिजाइन किया गया है, आप देखेंगे साइज देखें बड़ी साइज में बैड्रूम आप बनाया गया है, तो आप अच्छा स्पेस, सामने के तरफ भी शांदार स्पेस, उस तरफ पूरी कबर्स का स्पेस आपको दिया और टेवी केबनेट की बात करें भी शाइज में गदूरी साइज में और शांदार साइज में दीआ गया है, लाइन गदेखेंगे, तो यहां पे बड़ार आकी दिखाईए, यह मिलता दिक 15 के भी शामार रखना चाहें, तो इसके यहां पे रैक्ट भी आपको लिएके दी और यह जैसे मैंने बताया है, 6x6 का किंग साइज बेड यहां दिया गया, इसके पिछी करफ सांदर सा कुशन बारक और पिछी वाल पेपर, पर डिजाइन आप देख पारें, तो भी खूब सरो डिजाइन यहां दी गई है, फॉल्सलिंग के दिजाइन भी एक बर आपने दे दो बालकनिया में आपको दिखा चुका हूँ, तीसरी बालकनिया, तीन वाश्रोम, थ्री बैडरूम, इतनी खूब सुर्थ प्रोपर्टी आपको मिलने वाली है, बहुत ही रिजनेबल प्राइज में, बहुत ही खूब सुर्थ लोकेशन में, अभी आ गया थर्ड देखे, मैं में इंचन करना भूल गया, हर जगह, जहाँ जहाँ नीड है, अपको हर जगह मिलने वाली है, चाहे वो ड्रोइंग एर यहा हो, चाहे वो रोम हो, हर जगह आपको मिलने वाली है, यहा जाता है टीव पैल का गयन स्पेस, जो कि यह भी काफी को सुर्थ है, और क कबर्स, यानि कि तीनो रोमों में कबर्स है, देखे, जो मैं पहले आपको क्लियर कर देता हूँ, यह जो प्रोपर्टी में आपको दिखा रहा हूँ, यह एक फुली फरनेस, एक सेंपल के तरह डिजाइन कीगई, यह आप लेना चाहें इसको, तो सेमी फरनेस का ओप्शन ह सेमी फरनेस की पिताऊँगा, चाहें तो आप फुल फरनेस भी ले सकते हैं, लेकिन जो कोस्ट हो आपका जो भी एक्स्टा कोस्ट होने वाली हो, वह आपका लगने वाली है, इस तरफ सांदर सा विंडो का प्रोविजन है, और अगेन यह एक बालकनी जो कि बड़ी बालकन टू और थरी बैड्रुम दोनुछ तरफ के अपार्टमेंट आपके मिलने वाले हैं, साईजेस की बात करें, तो थरी बैड्रुम जो अपार्टमेंट है, वो 1450 स्कुरी फिट से लेके 1540 स्कुरी फिट के अνदर यह मिलने वाले है, और प्रैस्डी की बात करूँ, तो 62.58. मोटा मोटा देखें तो 33 रुपे स्वर्फिट से साथ सेमी फॉर्णिस की मैंने प्राइज बताई है वहां जाके आप रिपर्जेंटिटीव जे उनसे बात कर सकते हैं डिस्क्रिविशन चेक कर सकते हैं कोई डीटियल मैंने वहां मैंने कर दिया अन्त मैं कौंगा चैनल पे ना भूलेगा साथ में उन लोगों तो कि वीडियो पहुंचाईएगा जिन लोगों को तलास है आपके मित्र हो आपके कोई पैचानने वालो जो कि ऐसी इक सांधार प्रोपर्टी मांसरो एक्सेंशन निरभाई मांसरो मेट्रो स्टेशन न ढून रहे हैं तो उनके लिए ब